हेलो पैंग्स गूड इवनिंग और वेल्कम बैट टू माई चैनल लख्यू व्लोग्स और कल है मकर्शन क्रांत्री तो आज हम लोग बनाएंगे गाजर का हल्वा तो आज मैं उसकी रस्पी आखिशा शेयर करोंगी और अभी मम्मी बनाएंगे गाजर का हल्वा तो मैं अपन स्ट価़ का है वह रस्पी स्टार्ट करती है तो आज व्लोग तो तो यहां अग्या वाजर बिगत दो कि गाजर है और इसको उबाल दिया है इसमें मैंने डू डाल दिया है और दूत के साथ आप पाल लिया है अब स्टार्ट्ट करेंगे बनाएंगे यह जी दूप लग अ इसको डाल दिया है इसको बगी का अतनता लगा के इसमें इलाइची डाल दिया है अब ये जो पानी है दूद इसमें दूद डाल के उबाल लिया अब इसको पानी जो है अब इसको सुखा लेंगे और गाजो को अच्छी तरह से कस लेंगे कि इसमें पानी ना रख जाए है फिर उसके बाद जो है जला हो राएंगे इसका पानी सूख गया है और इसको पनहार ले रहे हैं और जो जुमने अभी निकालने वाला हो गया अभी सीरा बनाएंगे सकर का इसको निकाल लेंगे इसको निकाल लेंगे यह हमारे मेवे हो गए हैं गरी है किसमिस है यह जो गाजर में बचा हुआ पानी था उसका इसी में शक्कर डाल देंगे जला बनाने के लिए जो गाजर जब उबाला दूद और गाजर को जब उबाले हैं दूद डालके तो उसका पानी बच जाता है उसको फेकिये नहीं और इसमें जो है सक्कर का सीरा बना लीजिए तो उसकी जो मिठास गाजर की होती तो पानी में छूट जाता है तो फिर उसमें जब सक्कर डालेंगे तो उसका नैचुरल जो है मिठास वो गाजर में आ जाएगा देखिए कितना प्यारा सा कलर आ गया देखिए लगता है कोई कलर डाला गया मगर इसमें कलर नहीं, यह गाजर का ही कलर है, जो गाजर के पानी छुटा, उसका ही यह कलर है, देखिए किना प्यारा सा आरा है, इसा कलर आ गया देखो, कितना बड़िया कलर है, अच्छा नैश्रल चीज, देखो भगवान ने क्या बनाया है, कंड़ ना प्यारा ऊरेंज कंड़र कंड़ अइससे अइसे लगया कि कोई टाला कुछ अब यह देखो तार बढ़ने लगा है एसे इतना थीक हो जाए तब गाजर को डाल देना जाए अब यह हमारा सीरह तैयार हो गया वसमें गाजर डाल देंगे यह गाजा डाल दिया है अभी गाजा में भी पानी छूटेगा तो इसको अच्छी तरह से कस लेना है इसमें घीडाल के अच्छी तरह से कस लेना है और देखो कितना प्यारा सा कलर आया है सबस्क्राइडेशाफ ऊक्राइडत है अब इसमें मेवे एड़ करेंगे इया है है मुनकह किस इसलिए और यह जब सब को इसलिए इसमें पानी सब खतम हो गया है और धीरे, धीरे थोड़ा-थोड़ा लगने लगा है अब इसमें घी आड़ कर दींगे भी इसके बाद उतले गें गी डालें गी और डाले हैंगे और मेरे गाजर का हलुद बनके तयार हो गया सब लोग खा रहे हैं और आप चाहते हम भी खाने और आप लोगों कैसे पसंद आया है और जरूर कमेंड करके बताना मुझे कि आप कैसे रिस्पी कैसी लगी और यह मेरी ममी की रिस्पी है और हम लोग ऐसे ही बनाते हैं और अभी हम इस ब्लॉग को भी एंड करते हैं फिर ने इस ब्लॉग में कुछ और देखाएंगे अच्छी चीजे और बाई गुट नाइट और मेरे चैनल को एक लाइक, सस्क्राइब, शेर जरूर करना और बाई गाईज